और अब खबर असम के मार्ग्रेटा अंचल से जहां जीवन भर की पड़ाये लिखाए वो शिक्षा की दिग्रिया एक शिक्षक के सामने नाकाफी साबित हुई जी हाँ यह कोई फिल्मी पटकता की लाइने नहीं है यह तो असम के तिन सुकिया जिले के मार्ग्रेटा अंचल के शिक्षक से मास बेचने तक की रियल स्टोरी है हाल ही में पूरे देश भर के साथ साथ हसम में मार्ट से जारी हुए लोगडाउन के चलते आलम यह है कि एक आदर्श शिक्षक भी अपना पेट भरने के लिए मास बेचने पर मजबूर हो गया है मुए जन ब्यक्तिकोटो इस्कुलोर हिक्षक किन्टु गटमान एना याता परिस्तिरी सिस्ती होई से मूर भाबे जे इस्कुल बिलाग बंधो हुआर भाबे ब्यक्तिकोटो बिद्ध्याले हमुहे हिक्षक लोग दर्माहा दिबा पारने आजी मूर निशिना बहुतु हिक्षकर पानित हानस्रा अभस्ता होई से ठीक हरने मुहे आजी अपनार निजर घरखन छलाबर कावने एटा हरुमरु ब्यभखायारंपर कोई सु मुहे जन हिक्षित जुबग होईु मने आपनार रास्टार किनारोत आहिकिने मुहे मासमांखर बोधार काटिशु निजर घरखन छलाबले और लगोते घरखन छला उपरियु मुहे हमाजर जी नर्टुन जुबशाम ताहातोकु एता मेसेश दिबो विशेरिशु जाते त मुहे जन तेट उठी न पार्थी होई। जीवन के साथ लडी जा रही लडाई में असम डास्नार न कोड़ी एननार भोई। के तिनसु किया जिले के मार्ग्रेटा अंचल अंतरगत अंबिकापुर गाउं के इस शिक्षक ने हार नहीं मानी। जब सारे शिक्षन संस्थान बंध हो गए। तब एसे में अपना वह अपने परिवार का भरण पोशन करने के लिए अंबिकापुर गाउं के एक शिक्षक अमूल्य गोगोई ने मास बेच कर अपना गुजर बसर करना शुरू कर दिया। इस शिक्षक को ब्रमाजान तिनाली पर जीवन्यूत से लने के लिए प्रते दिन मास बेचते देखा जा सकता है। मिली जानकारी के अनुसार अमूल्य गोगोई एक निजी स्कूल में शिक् करने को विवश है। न्यूस डैस्क रिपोर्ट तिन सुकिया।